भजन संहिता अध्याय 16 वाक्यांश 2 में, तू ही मेरा प्रभु है, तेरे सिवाय मेरी भलाई कहीं नहीं है। जी हाँ मेरे प्यारे दोस्तों, प्रभु यीशु ही हमारा मार्ग है, प्रभु यीशु ही हमारी मंजिल है। और इस मंजिल तक पहुंचने के लिए प्रभु ने हमें एक सुंदर सा रास्ता दिखाया है और ये रास्ता है, ये मार्गदर्शन है हमारा पवित्र बाइबल। और इसी पवित्र बाइबल के द्वारा हम प्रभु के मन को पहचान सकते हैं। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं हमारे आज के एपिसोड की of National Family Bible Quiz, which is organized by Atmadarshan TV, Uttar Bharat की आत्मीय धड़कन Atmadarshan, powered by Peter Claver Sisters and FCC Congregation Amla Province and co-powered by SVD Congregation INC Province. तो दोस्तों देखते ही देखते हम पहुंच चुके हैं हमारे round 3, that is elimination round के पांचवें एपिसोड में। और मैं तहे दिल से आप सभी का स्वागत करती हूं और तहे दिल से आप सभी को धन्यवाद देती हूं आपके निरंतर प्यार के लिए, आपके सपोर्ट के लिए और आपके एनकरेजमेंट के लिए। इसी तरह आपका प्यार हमारे लिए बढ़ाते रहें और बनाए रखें और हमें और प्रोत्साहन देते रहें कि हम प्रभु का वचन दुनिया के चारों ओर फैला सकें। तो शुरुआत करते हैं आज के हमारे इस एपिसोड की by inviting the participants on stage. I am sure कि आप एक्साइटेड हैं जानने के लिए कि आज की हमारी चार टीमें कौन सी है। यकीन मानिए मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ। सो बुलाना चाहूंगी हमारी पहली team, that is team Matthew को स्टेज पर, जो कि है नंदानगर पैरिश, इंदौर, मध्य प्रदेश से। Please put your hands together for Christina Joseph and Benjamin Joseph, जो कि है एक फादर एंड डॉटर डुओ। तालियों की गड़गड़ाहट से इनका स्वागत कीजिए। Let's invite on stage team Mark, जो कि आए हैं जामनीपल्ली, कोरबा पैरिश, रायपुर डायसिस, छत्तीसगढ़ से। Please put your hands together for Firan Kujur and Preeti Poonam, जो कि अगेन है एक father daughter duo. Please put your hands together for them.
It's time to invite our next team on stage, that is Team Luke, जो कि है हमारे very own Cathedral Parish Indore, Madhya Pradesh से। Please put your hands together for Sumitra D'Souza. और अंत में मैं बुलाना चाहूंगी हमारी टीम जॉन से मिस्टर अमोल वर्गीस को, जो कि आए हैं बेटमा पैरिश इंदौर, मध्य प्रदेश से। तो तालियों की गड़गड़ाहट से इनका स्वागत कीजिए। तो हमारे सारे पार्टिसिपेंट्स स्टेज पर आ चुके हैं और टेंशन धीरे धीरे अब बिल्डअप हो रही है। मुझे भी टेंशन हो रही है, अब दिल थोड़ा सा धक धक कर रहा होगा सभी का। यस और नो? होना भी चाहिए, आप नेशनल फैमिली बाइबल क्विज में आए, थोड़ी सी तो नर्वसनेस होनी ही चाहिए। और आज हमारे एपिसोड में दो टीम्स हैं which is father daughter duo. तो देखते हैं पापा बेटी मिलकर क्या मार्क्स स्कोर करते हैं। So all the best to all of you and परमेश्वर आपको आशीष दे एंड पवित्र आत्मा आपकी मदद करें कि आप सभी क्वेश्चंस का सही सही उत्तर दे पाएं। एंड अब मैं बुलाना चाहूंगी हमारे quiz master for today, that is Father Pritam को ऑन the stage, कि फादर आए और अपने प्रश्नों का पिटारा खोलें और हम सबको अपने प्रश्नों में उलझाएं। So Father Pritam, you are welcome on the stage. Please put your hands together for Father Pritam.
प्यारे अजीज मित्रों, दर्शकों और प्यारे प्रतिभागियों, आप सबों का आज के इस एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। प्यारे दर्शकों, आप देख रहे हैं atmadarshan का नेशनल फैमिली बाइबल क्विज और आज के इस एपिसोड में हमारे पास ये चार टीमें हैं। दो टीमें हमारे पिता और बेटी की हैं और दूसरी तरफ हमारे सिंगल सिंगल प्रतिभागी हैं, अमल हैं और इधर हमारे सुमित्रा जी हैं। हम सबों का आज के इस एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत करते हैं और हम बढ़ते हैं आज के पहले राउंड की तरफ। पिछले बार आप लोगों ने बहुत अच्छा प्रदर्शन किया, इसलिए आप यहाँ पर हैं और इस बार हमें उम्मीद है कि आप पिछली बार से भी बेहतर तैयारी करके आए हैं ज़रूर, और उसका नतीजा आज हम देखेंगे आपके परफॉर्मेंस में। तो पहला जो राउंड है वो पिछले जो आपने जो राउंड खेले थे उनसे अलग हटकर है। एक नया इंटरेस्टिंग, बहुत ही दिलचस्प ये राउंड है। इसका नाम है आइडेंटिफाई the character. ये एक थोड़ा सा पहेली टाइप का क्वेश्चन है। इसमें आपको किसी बाइबल के एक व्यक्ति के बारे में, किसी भी एक किरदार के बारे में बतलाया जाएगा सिर्फ उसका एक क्लू दिया जाएगा। पहला क्लू देकर आप यदि उत्तर देते हैं तो आपको मिलेंगे पूरे के पूरे 20 अंक, और यदि आपने वहां पर गलत उत्तर दिया पहले क्लू पे तो आपके हो जाएंगे -5। और यदि आपको पहले क्लू में समझ नहीं आ रहा है कि कौन है, आप अगला क्लू ले सकते हैं विदाउट अटेम्प्टिंग। तो उस समय आपको दूसरा क्लू लेकर जब उत्तर देंगे तो आपको मिलेंगे सही उत्तर के 15 पॉइंट्स और गलत उत्तर के -10। दूसरे क्लू में भी पिक्चर क्लियर नहीं है तो आप अगला क्लू ले सकते हैं। थर्ड क्लू में यदि आपने सही उत्तर दिया तो आपको मिलेंगे 10 पॉइंट्स और गलत जवाब पे -15। वैसे ही तीसरे में भी बात नहीं बनती, अगला क्लू ले सकते हैं without answering, then you get the fourth clue, और फोर्थ क्लू में आपको मिलेंगे 5 अंक और गलत उत्तर पे -20। तो मैं उम्मीद करता हूं आपको रूल समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो हम सीधे आगे बढ़ते हैं हमारे इस राउंड को खेलने की तरफ, और हम कंप्यूटर जी से अनुरोध करेंगे कि वो टीम मैथ्यू के लिए पहला क्वेश्चन यानी पहला क्लू उनकी स्क्रीन पे दिखाएं। तो पहला क्लू है, एकमात्र शिष्य जिसने यीशु के सम्मान में एक बड़ा भोज दिया, जहां नाकेदार और अतिथि बड़ी संख्या में उनके साथ भोजन पर बैठे।
Sant Matti.
संत मत्ती, आपको दूसरे क्लू देखने हैं नहीं देखने हैं?
Sant Matti.
संत मत्ती श्योर हैं?
Yes, sure.
Okay, तो आपने पहले ही अटेम्प्ट में पहले ही क्लू से ये पता कर लिया कि वो संत मत्ती हैं जिसने प्रभु यीशु के सम्मान में बड़ा भोज दिया था, जहां पर अतिथि नाकेदार थे, कुछ पापी थे। Very good, well played, correct answer. आपको मिलते हैं आपके सही जवाब के लिए पूरे के पूरे 20 पॉइंट्स। Hearty congratulations to you. और उसी के साथ हम आगे बढ़ते हैं टीम मार्क की तरफ। टीम मार्क, आपका सवाल यानी आपका पहला क्लू आपके सवाल का आपकी स्क्रीन पर है, देख लीजिए। ये सवाल है, संत योहन के अनुसार ये यीशु के सबसे पहले शिष्य थे। कौन व्यक्ति यीशु का पहला शिष्य था?
अंद्रेयस और सिमोन पेत्रुस।
अंद्रियस। श्योर?
यस,
और कोई नहीं है?
सिमोन पेत्रुस
सिमोन पेत्रुस भी हैं और अंद्रेस भी हैं, और याकूब और यूहन्ना
है।
वो भी हैं। तो आपका उत्तर क्या है?
चारों उनके प्रथम शिष्य।
कौन है?
अंद्रेयस, सीमोन पेत्रुस।
अंद्रेयस। आपने बार बार अंद्रेयस कहा है और Andreas is correct answer. So you also get 20 points. बधाई हो। अच्छी शुरुआत हुई है आज के हमारे इस एपिसोड की। दोनों टीमों ने उम्दा प्रदर्शन किया है और उसी उम्मीद के साथ हम बढ़ते हैं टीम लूक की तरफ। टीम लूक, आपका क्लू भी बड़ा ही आसान है। ये है आपकी स्क्रीन पर, आपका क्लू लीजिए। ये फरीसी यहूदियों की महासभा का सदस्य था और उनके बीच नेता के रूप में जाना जाता था। कौन फरीसी था जो यहूदियों की महासभा का सदस्य था, मेंबर ऑफ सैनहेड्रिन, और उनके बीच नेता के रूप में माना जाता था? नहीं आ रहा हो तो अगले क्लू की ओर बढ़ सकते हैं।
Next clue.
Next clue चाहिए इन्हें, तो नेक्स्ट क्लू है सत्य का खोजी। वो सत्य का खोजी था, सत्य की तलाश में था। उत्तर आ रहा है तो बताइए, अदरवाइज अगला क्लू।
Next clue.
Very good. और अगला क्लू है मनुष्य कैसे फिर से जन्म ले सकता है। यह प्रश्न उन्होंने पूछा था कि मनुष्य कैसे फिर से जन्म ले सकता है। कौन व्यक्ति था जिसने प्रभु यीशु से ऐसा सवाल पूछा था?
Nicodemus.
आप उत्तर दे रहे हैं या मुझसे सवाल पूछ रहे हैं? क्योंकि आपका लहजा था निकोदेमुस, उत्तर दिया है Nicodemus.
Nicodemus.
Okay, अभी उन्होंने टोन चेंज करके बोला निकोदेमुस, यानी अभी उत्तर है, पहला सवाल था। तो आपका उत्तर और प्रश्न दोनों सही है, निकोदेमुस करेक्ट आंसर। कंग्रेचुलेशंस, आपने इसको उत्तर दिया था थर्ड में जाके, तो आपको मिलेंगे 10 पॉइंट्स। ओके, इसके साथ हम बढ़ते हैं अगले प्रतिभागी की तरफ, सेंट जॉन। और सेंट जॉन, लीजिए आपका सवाल है आपके स्क्रीन पर। प्रारंभिक कलीसिया में एक उपयाजक, deacon, he was a deacon in the early church.
Petrus.
हालांकि आपने जवाब दे दिया है, बिना क्लू लिए आप रुक सकते थे। Wrong answer, so -5। आगे और आप कोशिश कर सकते हैं। हम क्लू देंगे और उस क्लू के अनुसार यदि आपको सही उत्तर समझ में आता है तो बताइएगा। वह आत्मा से प्रेरित होकर बोलता था।
आत्मा से प्रेरित होकर उसने कुछ बोला था।
Next clue.
Okay, उसका चेहरा एक देवदूत की तरह दिखता था, उसका चेहरा देवदूत की तरह चमक रहा था।
Stephanos.
Stephanus, Stephanus और Stephanus,
Stephanos.
Stephanus is correct answer. तो आपका -5 हो गया था और इसमें आपने थर्ड अटेम्प्ट में जवाब दिया है तो आपको मिलेगा 10 पॉइंट्स। तो आपके पास बचता है 5 points. Okay, so with this we end the first round. और इस राउंड की समाप्ति पर मैं बुलाना चाहूँगा मिस आरती को कि वो हमारे सभी दर्शकों को और हमारे प्रतिभागियों को आज का हमारा स्कोर बता दे।
Saint Matthew 20 points. Saint Mark 20 points. Saint Luke 10 points. Saint John 5 points.
तो प्यारे दर्शकों, अगला राउंड हम आपके सामने लेकर आ रहे हैं। बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही दिलचस्प राउंड है ये, और हमारे इस बाइबल क्विज में ये पहली बार हम इस राउंड को लेकर आए हैं। इस राउंड का नाम है लकी व्हील। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे सामने एक व्हील रखा हुआ है। यह व्हील हमारे प्रतिभागियों के द्वारा घुमाया जाएगा और वे डिसाइड करेंगे कि उनको कौन सा क्वेश्चन चाहिए, यानी कि जो भी क्वेश्चन उनकी किस्मत में वही उनसे पूछा जाएगा। और उसके नियम कुछ इस प्रकार हैं। सही उत्तर देने पर उनको मिलेंगे 20 पॉइंट्स। यहाँ पर कोई माइनस मार्किंग नहीं है। और यहाँ पर एक बहुत ही खुशी की बात यह है कि यहाँ पर एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन है, जैकपॉट क्वेश्चन, और वो यदि मिलता है तो आपको मिलेगा 30 पॉइंट्स। तो बहुत ही कमाने के चांसेस है इसमें। हमारे दूसरे राउंड में एक प्रतिभागी ने बहुत ही फायदा उठाया था इस राउंड का, और वो फायदा उन्होंने पासिंग में उठाया था, यानी कि यदि आपने सही जवाब नहीं दिया तो उसको पास किया जाएगा, और पास होने पर यदि जवाब दिया गया तो उसका 10 पॉइंट्स उनको मिलेगा। ठीक है, सारे नियम आप लोगों को समझ में आ गई हैं, तो हम इस राउंड की तरफ बढ़ेंगे। एक और बात बताना चाहूंगा कि दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे हर एक टीम से, एक बार क्लॉकवाइज पूछेंगे, दूसरी बार एंटी क्लॉकवाइज पूछेंगे। ठीक है, are you ready? Okay, I am also ready with my question. तो टीम मैथ्यू, आप अपना स्विच दबाएं और व्हील घुमाएं।
आपका व्हील रुक रहा है और बता रहा है आपकी किस्मत में आया है क्वेश्चन नंबर 3। तीसरा सवाल आपके लिए, ये रेफरेंस बताना है आपको। मैं एक अच्छी लड़ाई लड़ चुका हूं, अपनी दौड़ पूरी कर चुका हूं और पूर्ण रूप से ईमानदार रहा हूं। ये कहाँ लिखा गया है? बहुत बार फ्यूनरल्स वगैरह में ये रीडिंग पढ़ी जाती है। ओके, टीम मैथ्यू ने उसका कोई जवाब नहीं दिया है, उनका समय हो गया है, इसलिए हम आगे बढ़ते हैं, पास करते हैं इस क्वेश्चन को टीम मार्क के लिए। क्या आप इसका जवाब जानते हैं?
कुरिन्थियों के नाम संत पौलुस का पहला पत्र।
पहला पत्र। ओके, आपने अटेम्प्ट किया लेकिन गलत आंसर है। हम टीम लूक से पूछेंगे, क्या आप बता पाएंगे इसका रेफरेंस? मैं अच्छी लड़ाई लड़ चुका हूं, अपनी दौड़ पूरी कर चुका हूं और पूर्ण रूप से ईमानदार हूं।
पहला कुरिन्थियों के नाम है संत पौलुस के पत्र से अध्याय।
Wrong answer, sorry. Team John, आप बताएंगे ये कहां से लिया गया है?
ये फिलोमोन के नाम संत पौलुस का पत्र।
फिलोमेन से लिया गया है। Again wrong answer. तो किसी ने कोई जवाब नहीं दिया है। आप लोगों ने पहला राउंड सबों ने अच्छा खेला था, तो किसी भी टीम ने इसका जवाब सही नहीं दिया है और हम आपको इसका जवाब बता देते हैं। ये लिया गया है दूसरा तिमोथी 4:7 से। ठीक है, कोई बात नहीं। इस राउंड का अगला सवाल सेंट मार्क के लिए। सेंट मार्क, आप अपना बजर दबाएं, अपना स्विच दबाएं और आप व्हील घुमाइए और लीजिए अपना सवाल। बहुत ही जल्दी व्हील रुका है और व्हील रुका है आकर के प्रश्न नंबर 2 पे। और प्रश्न नंबर 2 ये रहा आपकी स्क्रीन पर। अपरिचित भाषा में 10,000 शब्द बोलने के बजाय संत पौलुस शिक्षा देने के लिए धर्म सभा में कितने शब्द ज्यादा बोलना पसंद करते हैं? उन्होंने कहा कि मैं अपरिचित भाषा में 1000 या 10,000 शब्द बोलने से ज्यादा पसंद करूंगा। इतने शब्द बोलना, कितने?
दो शब्द।
2 शब्द is a wrong answer. Okay, question pass किया जाता है टीम लूक के लिए। सेंट लूक, आप बताएं कितने शब्द संत पौलुस बोलना पसंद करते हैं?
आप भी उसका सही उत्तर नहीं दे पाए हैं, तो हम पूछते हैं सेंट जॉन टीम से। सेंट जॉन टीम, आप बता पाएंगे इसका उत्तर? कितने शब्द बोलना पसंद करते हैं संत पौलुस?
एक।
एक शब्द। एक शब्द भी गलत है।
5 शब्द।
टीम मैथ्यू बोलते हैं 5 शब्द और उनका उत्तर सही है, तो आपको मिलते हैं 10 मार्क्स। तो अगली बारी है व्हील घुमाने की टीम सेंट लूक की, और सेंट लूक अपना व्हील घुमाइए और लीजिए आपका सवाल। आपका प्रश्न है प्रश्न नंबर 6, और वो इस प्रकार है। इसी प्रकार वृद्धाओं का आचरण डैश के अनुरूप हो। आपको खाली स्थान भरना है। वृद्धाओं का आचरण डैश के अनुरूप हो,
सम्मानजनक हो।
सम्मानजनक हो। खाली स्थान भर के देखिए, उसमें सम्मानजनक हो के अनुरूप हो कैसा आएगा? थोड़ा फिट भी होना चाहिए ना। Okay, wrong answer. हम जाएंगे सेंट जॉन की तरफ। Saint John, fill in the blanks. इस प्रकार वृद्धाओं का आचरण डैश के अनुरूप हो। Time up. Team Matthew, वृद्धाओं का आचरण डैश के अनुरूप हो। टाइम हो गया। ओके, आप बताइए।
प्रभु भक्तों के अनुरूप हो।
प्रभु भक्तों के अनुरूप is correct answer and you get again 10 points. बधाई। और अब बारी है टीम सेंट जॉन की। आप अपना स्विच दबाएं और ले लें अपना सवाल। आपका व्हील आकर रुका है प्रश्न नंबर 8 पर, और प्रश्न नंबर 8 बहुत ही सिंपल प्रश्न है, और वो है प्रभु यीशु पवित्र वस्तु किनको नहीं देने की बात करते हैं? वो बोलते हैं कि पवित्र वस्तु डांस को नहीं देनी चाहिए। किनको?
पापियों।
पापियों को।
पापियों को गलत आंसर है। प्रश्न पास होता है टीम मैथ्यू के लिए। मैथ्यू बताइए, पवित्र वस्तुएं किन को नहीं देनी चाहिए?
सुअरों को।
सुअरों को। Again wrong answer. हम आते हैं टीम मार्क की तरफ। आपका क्या जवाब है?
कुत्तों को नहीं देनी चाहिए।
कुत्तों को नहीं देनी चाहिए। Is correct answer and again you get 10 points. आप इस राउंड का पूरा फायदा उठा रहे हैं, आपको बधाई, आपको मिलेंगे 10 पॉइंट्स। तो हमने क्लॉकवाइज राउंड कंप्लीट किया है, अभी एंटी क्लॉकवाइज होगा। एक बार फिर से चांस है टीम सेंट जोन के लिए। या टीम जोन, घुमाइए अपना पहिया और लीजिए अपना सवाल। चक्र घूम के रुक गया है और इस बार रुका है वह प्रश्न नंबर 3 हो चुका था, इसलिए हम आपको अगला वाला सवाल देंगे, यानी प्रश्न 4। तो प्रश्न 4 आपके लिए है, संत पौलुस के अनुसार किसने उनके साथ बहुत अन्याय किया? संत पौलुस एक पत्र में कहते हैं कि एक अमुक व्यक्ति ने उनके साथ बहुत बुरा व्यवहार किया, वो कौन है? बहुत अन्याय किया।
Barnabas.
Barnabas is wrong answer. और हम अभी एंटी क्लॉकवाइज आ रहे हैं, इसलिए ये प्रश्न पास होगा संत लूक के लिए। सेंट लूक बताइए इसका जवाब क्या है? संत पौलुस के अनुसार किसने उनके साथ बहुत अन्याय किया?
पौलुस ने।
संत पौलुस के अनुसार संत पौलुस से कैसे अन्याय करेंगे? ओके, पास होता है सेंट मार्क के लिए।
तिमिथी ने।
तिमोथी ने is wrong answer.
Sikandar Sunar.
Sikandar Sunar ने उनके साथ बहुत अन्याय किया है is correct answer. Congratulations, you get 10 points for this correct answer. तो टीम लूक, पिछली बार आपने पासिंग में गलत उत्तर दिया था, लेकिन अभी आपके पास मौका है 20 पॉइंट्स कमाने का। तो आप अपना स्विच दबाएं, व्हील घुमाएं, अपना प्रश्न लें और उसका सही जवाब देकर 20 पॉइंट्स कमाएं। Here we go. हम देखते हैं इनका इतना लंबा घुमाने से उनको कितना फायदा होता है। और उनका व्हील आकर रुका है प्रश्न नंबर 1। ओके, पहला सवाल है आपका, यह भी एक खालिस्तान वाला सवाल है। कोई डैश के बिना यह नहीं कह सकता है कि यीशु ही प्रभु हैं। कोई डैश के बिना यह नहीं कह सकता है कि यीशु ही प्रभु हैं।
विश्वास के बिना।
विश्वास के बिना is wrong answer. Sorry, हम इस सवाल को पास करेंगे सेंट मार्क के लिए। मार्क बताइए, कोई राज के बिना ये नहीं कह सकता कि यीशु ही प्रभु हैं।
आत्मा की प्रेरणा के बिना।
आत्मा की प्रेरणा के बिना, एक बार फिर से सही उत्तर है, आत्मा की प्रेरणा के बिना कोई ये नहीं कह सकता है कि यीशु ही प्रभु हैं। आपको मिलते हैं 10 पॉइंट्स, बधाई हो। तो टीम सेंट मार्क, आपने सही जवाब दिया और अगला सवाल भी आपका है, तो आप और 20 पॉइंट्स कमा सकते हैं। तो दबाइए अपना स्विच और टीम मार्क के लिए मिलता है जैकपॉट लकी क्वेश्चन। आप तैयार हैं लकी क्वेश्चन का आंसर करने के लिए?
यस।
बहुत एक्साइटेड हैं? यस, क्योंकि 30 अंक मिलने जा रहे हैं आपको।
यस।
और ये रहा आपका लकी क्वेश्चन। पहला कुरिन्थियों 6:9-10 के अनुसार कौन कौन ईश्वर के राज्य के अधिकारी नहीं होंगे? कुछ कुछ लोग ही जिनके बारे में बताया गया है, कम से कम 4 प्रकार के लोगों के बारे में बताइए।
व्यभिचारी, मूर्ति पूजक, परनिंदक, वैश्यागामी, लोभी।
और कुछ याद आ रहा है आपको? एनीवे, वेल अटेम्प्टेड। आपने रिक्वायर्ड जितना मैंने पूछा था आपने बता दिया है। मैंने 4 प्रकार के लोगों के बारे में बोला था, आपने 4 से ज़्यादा बोल दिया है। और उसके आगे हैं लोभी, शराबी, निंदक, धोखेबाज इत्यादि। सो करेक्ट आंसर, तो आपको मिलते हैं इसके पूरे के पूरे 30 अंक। तो टीम सेंट मैथ्यू, आप तैयार हैं अपने क्वेश्चन लेने के लिए? हो सकता है एक और जैकपॉट आपको मिल जाए। आप ट्राई करिए, अपना स्विच दबाएं और व्हील घुमाएं। तो टीम मैथ्यू, आपकी किस्मत खुली है, देखते हैं आप अपनी उस किस्मत का कितना फ़ायदा उठा पाते हैं। और आपका लकी क्वेश्चन है, यदि कोई ईश्वर का मंदिर नष्ट करेगा तो ईश्वर क्या करेगा?
उसे नष्ट करेगा।
Very good, correctly answer. यदि कोई ईश्वर का मंदिर नष्ट करेगा तो ईश्वर उसे नष्ट करेगा। हालांकि ये सवाल का भाग नहीं, आप बता पाएंगे कहाँ से लिया गया है, ये कहाँ लिखा है?
नहीं, संत पौलुस का कुरिन्थियों को लिखा पहला पत्र अध्याय 3:17, संत पौलुस कहते हैं कि तुम्हारा शरीर ईश्वर का मंदिर है और इस मंदिर को नष्ट करेगा ईश्वर उसे नष्ट करेगा। वेरी गुड, तो आपको भी मिलते हैं 30 points. Congratulations, well played. और इसी के साथ हमारा यह राउंड लकी व्हील राउंड समाप्त होता है। मैं बुलाना चाहूंगा मिस आरती को कि वो आके हमारे दर्शकों, हमारे प्रतिभागियों को अपना स्कोर बताएं।
Saint Matthew 70 points. Saint Mark 80 points. Saint Luke 10 points. Saint John 5 points.
तो डियर कंटेस्टेंट, हम दूसरे राउंड के समाप्त करने के बाद अभी आते हैं थर्ड राउंड की तरफ और ये है बजर राउंड। आप परिचित हैं बजर राउंड से, लेकिन इस बार सवाल थोड़े बदल गए हैं। तो आपको बजाना होगा आपका बजर और जवाब देना होगा। पहला वाला प्रश्न बहुत ही सिंपल प्रश्न है। आपकी स्क्रीन पर एक प्रश्न आएगा और उसका सीधा सीधा आपको जवाब देना है। आपने सही जवाब दिया तो आपको मिलेंगे 20 पॉइंट्स और गलत जवाब पर -10। तो बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। हम आपके स्क्रीन पर ला रहे हैं आपका सवाल और जैसे ही सवाल पढ़ा जाएगा आप अपना बजर दबाएं, उत्तर दें। कंप्यूटर जी, स्क्रीन पर प्रश्न दिया जाए। विश्वासियों को किस स्थान पर पहले पहल मसीही नाम मिला? ओके, सेंट मार्क ने बहुत ही जल्दी बजर दबाया है। हम इनसे पूछेंगे उसका उत्तर क्या है।
अंताकिया।
अंताकिया में शिष्यों को पहले मसीही नाम मिला is correct answer और आपको मिलते हैं पूरे के पूरे 20 अंक। बधाई हो। तो प्यारे प्रतिभागियों, हम इसके साथ ही आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ, जो एक चित्र से संबंधित है। चित्र पहेली है, यानी आपको चित्र पहचानना है ये चित्र किस घटना से संबंधित है, और साथ ही दो और सवाल रहेंगे कि ये घटना किस जगह पर होती है, और तीसरा सवाल कि बाइबल में ये कहाँ पर लिखा हुआ है। ठीक है, आप यदि पहला सवाल का सही जवाब देते हैं तो आपको मिलेंगे पूरे 10 पॉइंट्स और गलत जवाब पे -10, और बाद के जो दो एडिशनल क्वेश्चन है उसमें आपको 5-5 अंक मिलेंगे, उसमें कोई माइनस मार्किंग नहीं है। ठीक है, तो बिना समय गवाए हम शुरू करते हैं। ये वाला प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पर दिखाया जाएगा। कंप्यूटर जी, चित्र दिखाया जाए हमारे प्रतिभागियों को। और ये रहा चित्र, और सेंट मैथ्यू ने इस बार पहला बजर दबाया है। सेंट मैथ्यू, आपने पहचाना है ये चित्र क्या है?
प्रभु यीशु जी उठने के बाद दो शिष्यों को दिखाई दिए अमाउस के रास्ते में।
चित्र में क्या घटना है? Okay, you are correct. Emmaus जाने वाले शिष्यों को एमाउस के रास्ते पर ये दिखे।
दो, हाँ, प्रभु यीशु
ठीक है, आपने दोनों उत्तर साथ में दे दिए, स्थान का नाम भी एमाउस है। ठीक है, तीसरा क्या है उसका रेफरेंस, कहां पर है पवित्र बाइबल में, ये कहां लिखा हुआ है, इस घटना का वर्णन कहां पर है?
प्रेरित चरित्र में।
प्रेरित चरित में गलत उत्तर है। प्रेरित चरित में प्रभु यीशु स्वर्ग चले जाते हैं, पुनरुत्थान की बातें सुसमाचारों में, प्रेरित चरित में नहीं है। हालांकि उसको लिखने वाला सेम व्यक्ति है। तो गलत उत्तर, उसका सही उत्तर है संत लूकस, संत लूकस के सुसमाचार में। खैर कोई बात नहीं, आपको 15 अंक मिलते हैं। ठीक है, बधाई हो। तीसरा सवाल इससे मिलता जुलता है। एक बार फिर से आपके स्क्रीन पर हम दिखाएंगे वीडियो इस बार, और आपको घटना को पहचानना है, वो दृश्य क्या है, और उसके बाद के जो दो सवाल हैं वो हम आपसे पूछेंगे, ठीक है, उसी घटना से संबंधित। ओके कंप्यूटर जी, वीडियो प्ले किया जाए हमारे प्रतिभागियों की स्क्रीन पर। सबसे पहला बजर इस बार दबाया है सेंट मार्क ने। सेंट मार्क हमें बताएंगे कि आपने इस वीडियो क्लिप में क्या देखा।
रक्तस्राव पीड़ित महिला
रक्तस्राव पीड़ित महिला इज या correct answer, correct answer, you are correct.
यीशु का वस्त्र छूने की कोशिश करती है।
तो पहला जवाब आपका सही है। अभी अगला सवाल देख लीजिए। इस चमत्कार से पहले यीशु कौन से प्रदेश में थे और किसे चंगा किया था? इस घटना के पहले प्रभु कहां पर थे और वहां पर प्रभु ने क्या किया था?
कफरनहूम।
Capernaum is wrong answer. Okay, अगला सवाल। अनेक अनेक वैद्यों से इलाज कराने से उस स्त्री पर क्या असर पड़ा?
वह और बीमार पड़ गई थी।
और बीमार पड़ गई। Again correct answer. तो आपको भी मिलते हैं 15 पॉइंट। आपने 5 पॉइंट का एक अटेम्प्ट किया और एक 10 वाला, तो बधाई हो, 15 अंक मिलते हैं आपको। और हम आगे बढ़ते हैं हमारे बजर राउंड के चौथे प्रश्न की तरफ। एक बार फिर से ये चित्र वाला है, लेकिन इस चित्र में आपको प्रभु यीशु के किसी शिक्षा से संबंधित एक चित्र दिखाया जाएगा। इस चित्र को देखकर के आपको बताना है उन शिक्षाओं को प्रभु यीशु की।
Okay, so here we go with the next image and you have to identify the image and teaching of Jesus. Computer ji, image. Okay, इस बार बजर दबाए सेंट लूक की तरफ से। सेंट लूक, आप बताइए हमें और हमारे दर्शकों को भी कि ये इमेज क्या है।
दाख की बारी।
ओके, दाख की बारी है, इससे संबंधित कुछ प्रभु यीशु की शिक्षाएं बताइए। दाख की बारी से कोई भी शिक्षा आपको याद नहीं है। एक बार फिर से बजर के लिए जाएंगे जिसको इससे संबंधित शिक्षाएं पता है। ओके जॉन बताइए।
नई अंगूरी को नए मशके में नहीं भरते, पुराने मशके में भरते हैं।
सो आपका उत्तर गलत है और हम एक और बजर के लिए जाते हैं और ये बजर आया है हमारे सेंट मार्क की तरफ से। मार्क, आप बताएंगे इस इमेज से संबंधित प्रभु यीशु की शिक्षा क्या है?
मैं दाखलता हूँ और तुम डालियाँ हो, जो मुझ में रहता है वही फल देता है।
Excellent, that's correct answer. मैं दाखलता और तुम डालियां। और कोई
मुझसे अलग रहकर तुम कुछ भी नहीं कर सकते।
नहीं? वो उसी से संबंधित है। और कोई दूसरी कहीं शिक्षा कोई प्रभु यीशु की आपको याद है? किसी और जगह प्रभु यीशु ने दाखलता का उदाहरण लिया हो? ओके, कोई बात नहीं, आपका उत्तर सही है। एक दूसरी जो शिक्षा है वो दाखबारी का दृष्टांत है, जहां पर एक व्यक्ति अपनी दाखबारी को असामियों को पट्टे पर देकर जाता है, वो वाली भी एक घटना है। आपका उत्तर सही है। तो आपने बिल्कुल सही उत्तर दिया है, आपने उस चित्र से संबंधित प्रभु यीशु की शिक्षा को बताया है और आपको मिलते हैं पूरे 20 पॉइंट्स। और इसका गलत जवाब देने के कारण सेंट लूक के हो जाते हैं -10 और सेंट जॉन का भी -10 हो जाता है। और अब हम आगे बढ़ते हैं हमारे बजर राउंड के आखिरी सवाल की ओर, और अंतिम सवाल है ऑडियो राउंड। पिछली बार की तरह आपको ऑडियो सुनाया जाएगा, लेकिन यहाँ पर आपको सिर्फ इतना बताना है कि ये बोलने वाला कौन है, किसने कहा, who said this. Okay, so here we go, audio play किया जाए।
आपके कारण चाहे सभी विचलित हो जाएं, किंतु मैं कभी विचलित नहीं होऊंगा।
तो टीम सेंट जॉन, आपने पहला बजर दबाया है और आप जवाब देने के लिए तैयार हैं। यस, बताइए हमें इस ऑडियो में कौन बोल रहा है?
पेत्रुस।
पेत्रुस बोल रहा है। लगता है कि आप पवित्र सप्ताह में बहुत भक्ति से भाग लेते हैं, आपको उस समय की रीडिंग्स अच्छे से याद है और कभी कभी हो सकता है आपने उसका पाठ भी पढ़ा होगा। आपका उत्तर सही है। पेत्रुस ने कहा है कि आपके कारण चाहे कोई भी विचलित हो जाए लेकिन मैं विचलित नहीं होऊंगा। करेक्ट आंसर, और आपको मिलते हैं पूरे के पूरे 20 पॉइंट्स। बहुत बहुत बधाई, आपने अच्छा परफॉर्मेंस किया है इस बजर राउंड में। सबों को बधाइयाँ। और मैं बुलाना चाहूँगा हमारी मिस आरती को कि वो इस राउंड के अंत में हमें अपना स्कोर बता दें।
Saint Matthew 85 points, Saint Mark 135 points, Saint Luke 0, Saint John 15.
तो प्यारे प्रतिभागियों, हम आज के इस एपिसोड के अंतिम राउंड में हैं और ये भी बड़ा ही दिलचस्प राउंड है। इस राउंड का नाम है, इसमें ट्रिक ये है कि आपसे एक सवाल पूछा जाएगा, आप उसका जवाब देंगे, सही जवाब दिया तो आपको मिलते हैं 20 पॉइंट्स। यदि आपको उसका उत्तर पता नहीं है तो आपको उसको पास कर सकते हैं, वो आपके ऊपर है, आप डिसाइड करेंगे आप किसको देना चाहते हैं। मैथ्यू मार्क को दे सकता है, लूक को दे सकता है, जॉन को दे सकता है। तो जब आप पास करोगे तो आपका कोई नुकसान नहीं, कोई माइनस मार्किंग नहीं है बिना जवाब दिए। मान लो जॉन को मिला, जॉन लेगा, जॉन को यह प्रश्न का जवाब देना जरूरी है, उसको देना ही है। यदि उसने जवाब नहीं दिया तो उसका हो जाएगा -20। ठीक है, आप खेल सकते हैं या उसको पास कर सकते हैं। पास करेंगे, you are at the safer side, but who gets the question he has to answer. उसके लिए एडवांटेज है यदि वो उसका उत्तर दे दे, और थोड़ा सा डिसएडवांटेज यदि वो उत्तर नहीं दे पाए। ठीक है, तो आपको पास करना है इसको किसी को भी। हम शुरू करते हैं इस राउंड को। क्या हम मैथ्यू से शुरू करें इस बार या जॉन से शुरू करें? कौन तैयार है? जॉन। ओके, जॉन ने कहा हम शुरू करने के लिए तैयार हैं। ठीक है, जॉन से शुरुआत कर लेते हैं। तो जॉन, आपका प्रश्न आपकी स्क्रीन पर। कुरिन्थियों को लिखे दूसरे पत्र में संत पौलुस बड़े कष्ट में हृदय की गहरी वेदना सहते हुए और आंसू बहा बहा कर क्या करने का वर्णन करते हैं?
पास।
किसको?
मार्क।
ओके, उन्होंने पास किया है मार्क के लिए। मार्क, आप बताइए, अब आपको उत्तर देना ही पड़ेगा।
परिश्रम करने का वर्णन करते हैं।
परिश्रम करने का वर्णन करते हैं। परिश्रम करने का वर्णन करते हैं is wrong answer, और आपके हो जाते हैं -20।
ठीक है, कोई बात नहीं, आपके पास अच्छा स्कोर है, ज्यादा दुखी होने की जरूरत नहीं है। इसका जवाब है पत्र भेजने का। और दूसरा सवाल इस राउंड का टीम लुक के लिए। टीम लुक, आपका सवाल है आपकी स्क्रीन पर और सवाल यह है, दूसरी मिशनरी यात्रा के दौरान संत पौलुस और सीलस को कैद कर लिया गया, यह किस शहर में हुआ? पौलुस और सीलस को कौन सी जगह पर कैद कर लिया था?
कुरिन्थ में।
कुरिन्थियों, are you sure?
Corinth.
Corinth, Corinth. आपका समय भी समाप्त हो गया और आपने गलत उत्तर दिया है। आप पास भी कर सकते थे। -20। तो सही जवाब इसका कोरिंथ नहीं था, फिलिपी था। ठीक है, ओके। उसके साथ हम आगे बढ़ते हैं तीसरे सवाल को लेकर। तीसरा सवाल है हमारा सेंट मार्क के लिए। सेंट मार्क, ये रहा आपका सवाल आपके स्क्रीन पर। नए विधान में सबसे लंबी प्रार्थना किसने की और किस चीज के लिए की? किसने बहुत लंबी चौड़ी प्रार्थना की, किसने की और किस चीज के लिए और किन लोगों के लिए की?
पास।
पास किसके लिए?
Saint Matthew.
Saint Matthew के लिए पास किया है। सेंट मैथ्यू, आपको जवाब देना पड़ेगा।
प्रभु यीशु ने लंबी प्रार्थना
प्रभु यीशु ने लंबी प्रार्थना की किसके लिए?
यहूदियों के लिए।
यहूदियों के लिए। वो यहूदी कौन लोग थे? जनरली यहूदियों के लिए कि यहूदियों में से कोई लोग थे? हालांकि आपने पहले सवाल का जवाब, उसमें एक ही सवाल में दो बातें पूछी गई थी। पहली बात आपने सही बोली है, प्रभु यीशु ने सबसे लंबी प्रार्थना की यहूदियों के लिए नहीं, लेकिन अपने शिष्यों के लिए की थी, प्रेरितों के लिए। तो आपको मिलते हैं 10 पॉइंट्स। और अगला सवाल भी आपके पास ही आएगा। आप तैयार हैं अपने सवाल के लिए? ठीक है, तो ये लीजिए आपका सवाल आपकी स्क्रीन पर। कौन सा प्रेरित सुसमाचार को समारिया में लेकर गया था और सुसमाचार को समारिया में पहले ले जाने वाला व्यक्ति कौन है?
संत पौलुस।
संत पौलुस is wrong answer. Samaria में सुसमाचार पहले ले जाने वाला संत पौलुस नहीं था। आप पास भी कर सकते थे, लेकिन आपको लगा संत पौलुस था। ठीक है, तो गलत आंसर देने के कारण आपके हो जाते हैं -20।
Don't worry. तो आपका उत्तर गलत है, पौलुस नहीं है लेकिन फिलिप है। फिलिप, डीकन फिलिप पहले जाता है समारिया में सुसमाचार का प्रचार करने के लिए। तो प्यारे दर्शकों और हमारे साथियों, इसी के साथ हमारा यह एपिसोड ये समाप्त होता है। और एपिसोड की समाप्ति पर मैं बुलाता हूं मिसेस स्टेफी को कि वो आए और हमारे पूरे आज के इस एपिसोड का स्कोर हमें और हमारे दर्शकों को बताएं।
तो प्यारे दर्शकों, हम पहुंच चुके हैं हमारे पांचवें एपिसोड के अंत में और आज का ये एपिसोड बहुत ही रोलर कोस्टर राइड था। बहुत सारे उतार और चढ़ाव देखने को मिले। जहां पॉइंट स्कोर किए गए वहां माइनस मार्किंग भी काफी हुई, राइट? सो इसी के साथ देखते हैं कि फाइनल स्कोर सभी टीम्स के क्या है। सो टीम मैथ्यू, आपसे शुरू करते हैं। क्या लगता है फाइनल स्कोर क्या है? थोड़ा जल्दीबाजी में आपने लास्ट राउंड में आंसर दे दिया एंड you got -20। सो कोई बात नहीं, फिर भी आपने काफी अच्छा डिसेंट स्कोर किया है and you have a total score of 75 points. Team Mark, what do you think? कैसा था आपका परफॉर्मेंस? मेरे हिसाब से तो बहुत ही अमेजिंग परफॉर्मेंस था। आपने काफी क्वेश्चंस के सही आंसर दिए and your score is a total of 115 points. So please put your hands together for Team Mark. And 115 points तब हासिल हुए जब आपकी माइनस मार्किंग हुई है। So you had reached to actually 135 points. वहां से 20 पॉइंट्स कम होकर अब आप लोग का फाइनल स्कोर है 115 पॉइंट्स। सो फिर भी अमेजिंग परफॉर्मेंस, आप लोगों ने बहुत अच्छा खेला and keep it up. Next we come to team Luke. Aunty, क्या कहना चाहेंगे? कुछ सही आंसर्स एंड गलत आंसर्स भी। So -20 to you. And we come at last to team John. Team John, आपका फाइनल स्कोर है 15 points. So congratulations to all the participants. आप लोग सभी आए, अपना टाइम दिया प्रभु के वचन के लिए, वही सबसे बड़ी बात है। So thanks to all of you. और धन्यवाद हमारे प्यारे दर्शकों को भी कि हमारे साथ आप बने रहे और इस एपिसोड का मजा आपने भी लिया और प्रभु के वचन को और थोड़ा जाना और थोड़ा समझा। इसी के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं और प्रभु के वचन के साथ विदा लेना चाहेंगे। भजन संहिता अध्याय 118 वाक्यांश 14, यहोवा मेरी शक्ति है, वह मेरा गीत है, वह मेरा उद्धार है। तो यीशु को अपनी शक्ति बनाते रहें, उनका गुणगान करते रहें और उद्धार आप ही का होगा। इसी के साथ विदा लेते हैं। Keep praying, keep shining.